नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इलेक्ट्रिसिटी की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, खासकर गर्मी की ऋतु में। जैसा कि आप जानते हैं, बहुत से कट्स लगते हैं। हालांकि हमारे देश में इलेक्ट्रिसिटी की इतनी बुरी हालत नहीं है, फिर भी दोस्तों आने वाले समय में इसकी ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये एक तो क्लीन एनर्जी है और दूसरा दोस्तों आने वाले समय में व्हीकल से लेके हर चीज़ इलेक्ट्रिसिटी पे ही चलेगी। और दोस्तों इंडिया काफ़ी लंबे समय से न्यूक्लियर एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर रहा है और इसके लिए उसने कई न्यूक्लियर पावर प्लांट भी लगाए हैं। इसमें कई बड़े देशों की भी मदद ली गई है और उनके साथ में जॉइंट वेंचर के तहत भी कई प्लांट लगाए गए हैं। ऐसे में दोस्तों इंडिया का आगे इसके ऊपर क्या प्लान है, इसी के बारे में बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अभी संसद में रिसेंटली हमारे पावर मिनिस्टर आर के सिंह ने बताया कि 7000 मेगावाट कैपेसिटी के न्यूक्लियर पावर प्लांट अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है अलग-अलग फेजेस के अंदर। दोस्तों उन्होंने बताया कि तमिलनाडु के अंदर कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट के अंदर यूनिट नंबर 345 को 3000 मेगावाट के लिए एडिशनली तैयार किया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों 500 मेगावाट का एक प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर भी इसी के अंदर लगाया जा रहा है। और इसके अलावा दोस्तों गुजरात के काकरापार एटॉमिक पावर प्लांट और राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन के अंदर आने वाले समय में 1400 मेगावाट कैपेसिटी की इलेक्ट्रिसिटी पैदा होगी। इसके अलावा दोस्तों हरियाणा की फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर गोरखपुर विलेज के अंदर एक 700 मेगावाट का प्रोजेक्ट भी शुरू किया जा चुका है, जो कि दोस्तों 560 हेक्टेयर के अंदर फैला है और जल्द ही पूरा हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी कमीशन के चेयरमैन और डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के secretary K N Vyas already कह चुके हैं कि इंडिया अगले डिकेड में 20,000 मेगावाट न्यूक्लियर पावर जनरेशन की कैपेसिटी की तरफ जा रहा है। दोस्तों इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर हमारी central public sector undertaking department of atomic energy के अंडर में चौदह हज़ार आठ सौ इक्यावन करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट करेगी और इसे हमारी state owned nuclear power corporation अकेली 98% तक खर्च करेगी। तो दोस्तों nuclear power fifth largest source है इलेक्ट्रिसिटी का इंडिया के अंदर, कोल, गैस, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी और वाइंड पावर के बाद में। और अभी हमारे 22 न्यूक्लियर रिएक्टर वर्किंग है सात न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के अंदर, और ऐसे ही 8 से 10 और रिएक्टर हमने प्लान कर रखे हैं। और दोस्तों हमें 2008 के अंदर एनएसजी ग्रुप के द्वारा एक वेवर मिला था, जिससे कि हम अन्य कंट्रीज़ के अंदर से न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो कि सिविलियन हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उसकी एक्सेस कर सकते हैं। और इंडिया अकेली ऐसी कंट्री है जो कि न्यूक्लियर पावर है और नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी पे जिसने साइन नहीं किए हैं। 2016 के अंदर दोस्तों हमने सिविल न्यूक्लियर एग्रीमेंट साइन किए थे 14 कंट्रीज के साथ। ये कंट्रीज थी Argentina, Australia, Canada, check Republic, France, Japan, Kazakhstan, Mongolia, Namibia, Russia, South Korea, यूके, यूएस और वियतनाम। इसके अलावा दोस्तों हमने रिएक्टर के लिए भी एग्रीमेंट किए हैं अन्य देशों के साथ और सबसे पहले न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप के अंदर हमारे साथ जिसने एग्रीमेंट किया वो फ्रांस था और 2010 के दौरान फ्रेंच प्रेसिडेंट निकोलस सरकोजी जब इंडिया में आए तो इसकी शुरुआत की गई और जैतपुर महाराष्ट्र के अंदर 1650 मेगावाट का एक प्लांट लगाया गया। इसके अलावा दोस्तों 2016 में जापान के साथ भी ऐसे ही साइनिंग हुए। हालाँकि जापान का जब फुकुशिमा डाइची न्यूक्लियर डाइजेस्टर हुआ था तो उसके बाद में उसे लग रहा था कि उसकी इमेज नहीं रही, लेकिन इंडिया ने जापान का भी साथ दिया और उसके साथ में भी हमने एग्रीमेंट किया। इसके अलावा दोस्तों रशिया के साथ ऑलरेडी हम तमिलनाडु में कुडनकुलम प्लांट के अंदर काम कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों हमने यूएस के साथ में भी एक लेटर ऑफ इंटेंट पे साइन किए जिससे हम 10,000 मेगावाट यूएस से परचेज कर सकें। तो दोस्तों आने वाले समय में अगर आप इलेक्ट्रिसिटी को देखें तो न्यूक्लियर पावर से जो कुछ भी जनरेट होगा वो हमारे लिए एक फ्यूल एफिशिएंट और सही तरीके से पैदा की गई इलेक्ट्रिसिटी होगी और इसकी कोई कमी नहीं रहेगी, क्योंकि जो आने वाले जो प्लांट जब हमारे शुरू हो जाएँगे तो इसके बाद इंडिया इसका एक्सपोर्ट भी कर सकेगा। तो ये हमारे देश के लिए बहुत अच्छी बात होगी। धन्यवाद, जय हिंद।